नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज युवाओं के लिए बड़ा ऐलान। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अगुवाई में Jharkhand कैबिनेट राज्य मंत्री परिषद की बैठक सोमवार को प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में होगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren बैठक की अध्यक्षता करेंगे। कैबिनेट की बैठक में राज्य के युवाओं के साथ राज्य कर्मियों को सौगात मिल सकती है। बैठक में मुख्यमंत्री सारथी योजना की स्वीकृति मिलने की संभावना है। बता दें, राज्य सरकार मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना की जगह यह योजना ला रही है। इसके तहत वैसे युवा जो कौशल प्रशिक्षण पाना चाहते हैं, उन्हें सरकार रोजगार प्रोत्साहन के तहत एक वर्ष के लिए प्रति माह एक हज़ार से लेकर अठारह सौ रुपये तक देगी। इसके साथ ही यूपीएससी, जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा व साक्षात्कार की तैयारी के लिए राज्य सरकार डीबीटी के माध्यम से पचास हज़ार रुपये देगी। वहीं केंद्र व राज्य की अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए विद्यार्थियों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। बता दें, इस योजना का लाभ लेने के लिए युवाओं को Jharkhand के नियोजनालय में निबंधित होना अनिवार्य होगा। Jharkhand के मौसम में फिर बदलाव के आसार हैं। 10 अक्टूबर से Jharkhand में पश्चिमी विक्षोभ दस्तक देगा। इसके प्रभाव से राज्य में 12 अक्टूबर तक बादल छाए रहेंगे। वहीं कई जगहों पर धीमी व हल्की बारिश भी हो सकती है। मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में 9 अक्टूबर के दिन के दौरान अधिकांश जगहों पर मौसम साफ रहा, लेकिन वातावरण में नमी के कारण दोपहर बाद Ranchi समेत राज्य में कहीं कहीं बारिश भी हुआ। बता दें, राजधानी Ranchi के कई इलाकों में शनिवार की शाम भी करीब छः मिलीमीटर बारिश हुई थी। वहीं 10 अक्टूबर से पश्चिमी विक्षोभ का सबसे ज़्यादा असर पलामू प्रमंडल के जिला में पड़ेगा। इन जिलों में अन्य भागों की अपेक्षा अधिक बारिश हो सकती है, लेकिन 12 के बाद बादल छटने ही राज्य से मानसून वापसी की प्रक्रिया शुरू होने का अनुमान है। केंद्र ने एमडीएम के कुकिंग कास्ट की राशि में की बढ़ोतरी। केंद्र सरकार द्वारा मध्याह्न भोजन योजना के तहत दी जाने वाली राशि में बढ़ोतरी की गई है। इस संबंध में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा सभी राज्यों को पत्र भेजा गया है। पत्र के अनुसार अब कक्षा एक से पाँच के लिए प्रति बच्चा कुकिंग कास्ट की मद में पाँच रुपये पैंतालीस पैसा व कक्षा छः से आठ के लिए आठ रुपये सत्रह पैसा मिलेंगे। अब तक कक्षा एक से पाँच के बच्चों के लिए चार रुपये संतानवे पैसा व कक्षा छः से आठ के बच्चों के लिए सात रुपये पैंतालीस पैसा दिए जाते थे। यह राशि एक अक्टूबर की तिथि से बढ़ाई गई है। बता दें, Jharkhand में प्रतिदिन लगभग तीस लाख बच्चों को मध्याह्न भोजन दिया जाता है। Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण द्वारा इस संबंध में अगले सप्ताह सभी जिलों को पत्र भेज दिया जाएगा।
मुख्यमंत्री पर लटकी अयोग्यता की तलवार, भाजपा रेस। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren के मामले में चुनाव आयोग से भेजे गए पत्र पर बरकरार संशय के बीच सत्तारूढ़ गठबंधन फिर से राजभवन पर दबाव बनाने की तैयारी में है। चुनाव आयोग ने 25 अगस्त को राजभवन को मुख्यमंत्री के मामले में संबंधित मंतव्य राजभवन को भेजा था। संभावना जताई जा रही थी कि भारत निर्वाचन आयोग का मंतव्य सार्वजनिक होगा, लेकिन अभी तक यह नहीं हो पाया है। इस संबंध में Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की संयुक्त प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल से मिलकर दबाव भी बना चुका है। मुख्यमंत्री Hemant Soren भी व्यक्तिगत तौर पर राज्यपाल से मुलाकात कर आग्रह कर चुके हैं। अब Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने सूचना के अधिकार के तहत राजभवन के जन सूचना पदाधिकारी को आवेदन देकर चुनाव आयोग से आए पत्र के बारे में जानकारी मांगी है। इस पर राजभवन निर्णय करेगा। Hemant Soren रघुवर दास के पीछे पड़े सरजू राय। चारा घोटाला, मधुकोड़ा लूटकांड, अवैध खनन घोटाले समेत कई बड़े मामलों को उजागर करने वाले जमशेदपुर पूर्व के विधायक सरजू राय भ्रष्टाचार को मुद्दा बनाकर आगे की अपनी राह तय करेंगे। 11 अक्टूबर को लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जयंती के मौके पर उन्होंने भ्रष्टाचार विरोधी प्रतिनिधि सम्मेलन का आयोजन किया है। इसमें राज्य के सभी इक्यासी विधानसभा क्षेत्रों से प्रतिनिधि शामिल होंगे। रविवार तक इसके लिए 815 निबंधन भी हो चुके हैं। बता दें, इस सम्मेलन में Sarju Rai Jharkhand peoples against corruption नामक मंच गठित करेंगे। यह गैर राजनीतिक होगा तथा सभी दलों के कार्यकर्ता इसमें हिस्सा बन सकेंगे। सरजू राय इसी बहाने अपने लिए राजनीतिक जमीन की भी तलाश करेंगे। पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा से नाता टूटने के बाद उन्होंने तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीत भी हासिल कर सबको चौंका दिया था। ग्यारह अक्टूबर से सुधा और मेधा दूध हो रहे महंगे। Jharkhand में सुधा और मेधा दूध मंगलवार 11 अक्टूबर से महंगे हो जाएंगे। सुधा डेयरी, मेधा डेयरी के दूध प्रति लीटर दो रुपये महंगे हो रहे हैं। सुधा का छः लीटर छेना मिल्क दो सौ अट्ठासी रुपये से बढ़कर तीन सौ रुपये और छः लीटर सुधा खोआ मिल्क तीन सौ दो से बढ़कर तीन सौ बीस रुपये हो जाएगा। इस संबंध में मेधा डेयरी के एमडी सुधीर कुमार सिंह ने कहा है कि किसानों से खरीदने वाले दूध की कीमत में बढ़ोतरी के साथ लागत मूल्य में बढ़ोतरी होने से दूध की कीमतों को बढ़ाने को मजबूर होना पड़ रहा है। उन्होंने कहा है कि दूध की सभी प्रकार की वैरायटी में दो रुपये प्रति लीटर और आधा लीटर में एक रुपये की वृद्धि की गई है। भारत और दक्षिण अफ्रीका मैच से पहले अमिताभ चौधरी को दी गई श्रद्धांजलि। जेएससीए इंटरनेशनल स्टेडियम में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरा वनडे इंटरनेशनल मैच खेला गया। इस मैच में भारत ने दक्षिण अफ्रीका को सात विकेट से हराकर सीरीज में एक एक से बराबरी कर ली है। मैच से पहले जेएससीए के पूर्व अध्यक्ष अमिताभ चौधरी को याद किया गया। स्टेडियम के अंदर उन्हें श्रद्धांजलि भी दी गई। उनका एक बड़ा पोस्टर मैदान के ऊपर लगाया गया। बता दें, अमिताभ चौधरी लगातार कई टर्म तक जेएससीए के अध्यक्ष रहे हैं। Jharkhand में क्रिकेट के विकास में उनका अतुलनीय योगदान रहा।
उन्होंने यहां इंटरनेशनल स्टेडियम के निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके बाद अमिताभ चौधरी जेपीएससी के अध्यक्ष के पद पर भी रहे। इससे पहले बीसीसीआई में भी उन्हें सम्मानित पद दिया गया था। सीएम Hemant परिवार संग स्टेडियम में मैच का लिया आनंद। रविवार को Jharkhand की राजधानी Ranchi के जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेले जा रहे भारत और दक्षिण अफ्रीका के मैच का आनंद लेने मुख्यमंत्री Hemant Soren परिवार संग स्टेडियम पहुंचे। इस दौरान क्रिकेट मैच का जमकर आनंद उठाए। भारत ने सात विकेट से जीत दर्ज की है। बता दें, Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस भी जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पहुंचे थे। उन्होंने भी भारत और दक्षिण अफ्रीका के मैच का आनंद उठाया। Ranchi के जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए दूसरे वनडे मैच में दक्षिण अफ्रीका ने 50 ओवर में दो सौ अठहत्तर रन बनाए। इसके जवाब में टीम इंडिया ने भी बेहतर प्रदर्शन करते हुए सात विकेट से जीत दर्ज की है। अपने होम ग्राउंड में बल्लेबाज ईशान किशन ने शानदार तिरानवे रन बनाए। साइबर ठगी से बचाव के लिए सिमडेगा में 10 अक्टूबर से जागरूकता अभियान। साइबर क्रिमिनल की ठगी से बचाव को लेकर सिमडेगा जिला पुलिस पाँच दिवसीय जागरूकता अभियान चलाएगी। इस अभियान की शुरुआत 10 अक्टूबर और समापन 15 अक्टूबर को होगा। इस दौरान प्रभात फेरी, हस्ताक्षर कैंपेन, जागरूकता रथ के अलावा पोस्टर मेकिंग, निबंधन लेखन, क्विज प्रतियोगिता, नुक्कड़ नाटक एवं पुलिस पदाधिकारियों द्वारा विद्यार्थियों के बीच साइबर अपराध और उनकी रोकथाम के बारे में विस्तार से जानकारी दी जाएगी। पाँच दिवसीय जागरूकता अभियान की शुरुआत 10 अक्टूबर को प्रभात फेरी के साथ होगा। Jharkhand आंदोलन के योद्धा लाला सुराल की गुमनाम मौत के बाद पहुंचे झामुमो जिला अध्यक्ष। Jharkhand आंदोलन के प्रमुख योद्धा व झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन के आंदोलन के शुरुआती साथी लाला सुराल की गुमनाम मौत के बाद रविवार को दोपहर बाद झामुमो के जिला अध्यक्ष रमेश टुडू उनके घर पहुंचे। हालांकि इसके बावजूद झामुमो के सांसद विधायक समेत अलग राज्य की सत्ता पर बैठे उनकी पार्टी के लोग नहीं पहुंच सके। मालूम हो कि शिबू सोरेन के साथ भूमिगत जीवन जीकर Jharkhand आंदोलन को धार देने वाले लाला सुराग की कब मौत हो गई और कब उनके पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार कर दिया गया या उनके परिवार के चंद लोगों के अलावा किसी को पता नहीं चला। dumka में जलाकर मारी गई बेटी के खिलाफ कैंपेन, बांग्लादेश से आया फंड। dumka में नाबालिग लड़की को जिंदा जलाने के केस में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग अब राष्ट्रीय जांच आयोग एनआईए से जांच की सिफारिश करेगा। dumka में बारहवीं क्लास की लड़की को जिंदा जला दिया गया था। आयोग के अध्यक्ष प्रियंका कानूनगो ने कहा, सोशल मीडिया कैंपेन को बांग्लादेशी संगठनों की तरफ से फंड किया गया था। यह कैंपेन इसलिए चलाया गया था कि यह साबित किया जा सके कि लड़की नाबालिग नहीं थी, जबकि कागजात बता रहे थे कि लड़की नाबालिग नहीं थी।
प्रियंका कानूनगो ने कहा, केस के जांच अधिकारी शाहरुख का पता नहीं बता सके। मैंने उनसे उसका पता पूछा था। एनसीपीसीआर की टीम ने उनसे मामा के बारे में भी पूछा था, जिसके साथ वो रहता था। पुलिस ने बताया कि वो फरार है। यह सभी चीज़ें बताती है कि कुछ गलत है, कोई आरोपी की मदद कर रहा है। Jharkhand सरकार का वित्त विभाग संविदा पर तलाश रहा ओएसडी। Jharkhand सरकार का वित्त विभाग अपने विभिन्न कार्यों के निष्पादन के लिए विशेष कार्य पदाधिकारी की तलाश कर रहा है। यह नियुक्ति पूरी तरह से संविदा पर की जाएगी। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। संविदा पर नियुक्ति को इच्छुक उम्मीदवार इकतीस अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। नियुक्ति को लेकर विभाग की ओर से दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन recruitment dot Jharkhand dot G O V dot in के जरिए करेंगे। बता दें, वित्त विभाग की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार विशेष कार्य पदाधिकारी ओएसडी के तीन पदों पर नियुक्ति के लिए उम्मीदवार की तलाश है, जिसमें दो पद अनारक्षित श्रेणी से और एक पद एसटी वर्ग से भरे जाने हैं। देवघर जिले के पंचायतों के खाते में पड़े हैं विकास योजना के तेईस करोड़ रुपए। चालू वित्तीय वर्ष में चुनाव में जीतकर आने वाले मुखिया ने तीन माह में पंचायत को प्राप्त विकास मद की राशि खर्च करने में तेजी नहीं दिखाई है। पंचायती राज विभाग के प्रखंडों से भेजी गई अगस्त माह की प्रोग्रेस रिपोर्ट के अनुसार जिले की कुल एक सौ चौरानवे पंचायतों के मुखिया और पंचायत सचिव के बैंक खाते में विकास फंड के अठारह करोड़ रुपए पड़े हैं। पिछले तीन माह के दौरान नवनिर्वाचित मुखिया ने विकास की इस राशि को खर्च नहीं की है। सब्जियों के भाव में आया उछाल, चालीस रुपए आलू और टमाटर पचास के पार। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत लौह नगरी जमशेदपुर में फल और सब्जियों के दाम एक बार फिर बढ़ गए हैं। फलों और सब्जियों की कीमतों में पचास फीसदी तक की बढ़ोतरी हो गई है। बाजार में नया आलू जहां चालीस से पैंतालीस रुपये प्रति किलोग्राम बिक रही है, वहीं टमाटर की कीमत पचास के पार पहुंच गई है। वहीं सेब भी एक सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम पहुंच गया है। बता दें, सब्जी विक्रेताओं की माने तो पूजा के समय से ही शहर में सब्जियों का कम आ रही है। वहीं खपत अधिक होने से सब्जियों के दाम में उछाल आया है। सब्जियों की कीमतों में उछाल आया है। आलू टमाटर के अलावा बीन, शिमला मिर्च, गाजर समेत अन्य सब्जियों के दामों में उछाल आया है। dumka से दिल्ली के लिए जल्द चलेगी वासुकीनाथ धाम एक्सप्रेस। संथाल वासियों को जल्द एक नई ट्रेन की सौगात मिलने वाली है। Jharkhand की उपराजधानी dumka से देश की राजधानी दिल्ली के लिए वासुकीनाथ एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत होने वाली है। इस बात की जानकारी गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने दी। वासुकीनाथ मंदिर कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने बताया है कि जल्द ही dumka से दिल्ली के लिए एक नई ट्रेन की शुरुआत होने वाली है। इस ट्रेन का नाम वासुकीनाथ धाम एक्सप्रेस दिया जाएगा। सांसद ने कहा है कि आने वाले समय में गोड्डा जिले से भी कई महत्वपूर्ण स्थानों के लिए ट्रेन चलाई जाएगी। इसके अलावा dumka से भी दिल्ली के लिए स्पेशल ट्रेन की शुरुआत होगी। धन्यवाद।